हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज है 25 मार्च और आज के वीडियो में हम 25 मार्च से संबंधित करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। इस वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इस वीडियो की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी जो डिटेल्ड PDF है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको सारी PDF एक साथ मिल जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला पहला राज्य बन गया? तो ये बन गया है राजस्थान। अगला है, call before you dig app को किसने लॉन्च किया? तो ये जो एप्लीकेशन है इसे लॉन्च किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अगला है दोस्तों, यूपी करंट अफेयर्स की लास्ट सिक्स मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप इस PDF ebook को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप यूपी की किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए ये वेरी इंपॉर्टेंट है। जुलाई 2022 से लेकर के दिसंबर 2022 तक की है। ये जो PDF ebook है इसमें सारे क्वेश्चंस उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स के हैं। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों 2023 की अगर हम बात करें तो जनवरी और फरवरी 2023 की जो PDF ebook है वो भी तैयार हो चुकी है और अगर आपको इसे डाउनलोड करना है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो जो विश्व मौसम विज्ञान दिवस है ये 23 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट होगा। अगला है, घोड़ों का त्यौहार घोड़े यात्रा किस देश में मनाया जाता है? तो घोड़े यात्रा जो फेस्टिवल है ये नेपाल में मनाया जाता है। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट होगा। अगला है, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का टाइटल किसने जीता? ये जीता है सर्जियो पेरेज ने। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट होगा। अगला है, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री को नेशनल ह्यूमैनिटी मेडल प्रदान किया? तो किसको दिया गया है? मिंडी कलिंग को। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट होगा। अगला है, भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, 23 मार्च को। और इसके अलावा 30 जनवरी को भी शहीद दिवस मनाया जाता है। और 30 जनवरी को क्यों? तो जो महात्मा गांधी हैं उनकी पुण्यतिथि है 30 जनवरी को, इसलिए। और 23 मार्च को क्यों? तो 23 मार्च को इसलिए क्योंकि भगत सिंह, शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर को फांसी दी गई थी। अगला है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा किसे विश्व स्तर पर सबसे लोकप्रिय कलाकार नामित किया गया? तो द वीकेंड को। ऑप्शन यहाँ पे भी करेक्ट होगा। अगला है, बुंदेलखंड क्षेत्र में कुल कितने सौर पार्कों को मंजूरी दी गई है?
तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, आठ सौर पार्कों को। तो दोस्तों ये कल के क्वेश्चंस थे जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की कितने प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित पेयजल नहीं है? ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट होगा, 26 प्रतिशत आबादी के पास। दोस्तों हाल ही में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र 2023 जो जल सम्मेलन हुआ उसमें यूनेस्को द्वारा एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई, ठीक है, एक रिपोर्ट वहाँ पे जो है जारी की गई। तो वो जो रिपोर्ट है वो क्या थी, तो उसमें ये बताया गया कि दुनिया की 26 प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित पेयजल नहीं है और 40 प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित रूप से प्रबंधित स्वच्छता तक पहुंच नहीं है। पानी की कमी का सामना कर रही वैश्विक शहरी आबादी का 2016 में 930 मिलियन से दोगुनी होकर 2050 में 1.7 से 2.4 बिलियन हो जाने का अनुमान है। तो ये जो रिपोर्ट है ये यूनेस्को द्वारा प्रकाशित की गई है कि दुनिया की 26 प्रतिशत आबादी के पास अभी जो है सुरक्षित पेयजल नहीं है, ठीक। और ऐसा इसमें कहा गया है कि पानी की जो कमी है, ठीक है, उसका जो सामना कर रही आबादी है 2016 में 930 मिलियन थी, ठीक है, 2050 में जो है ये 1.7 से 2.4 बिलियन हो जाने का अनुमान लगाया गया है, ठीक। तो यहाँ से आपको ये ध्यान रखना है कि किसके द्वारा ये रिपोर्ट जो है प्रकाशित की गई है, तो यूनेस्को के द्वारा। दोस्तों यूनेस्को की अगर हम बात करें तो यूनेस्को से रिलेटेड कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो क्या बातें आपको यूनेस्को से रिलेटेड याद रखनी है, तो पहली बात तो आपको ध्यान रखना है कि जो यूनेस्को है इसकी स्थापना कब हुई है, ठीक। तो पहला जो पॉइंट है वो है स्थापना का। तो यूनेस्को की जो स्थापना है वो 16 नवंबर 16 नवंबर 1945 को, 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई है यूनेस्को की। कहाँ पे हुई है, तो लंदन यूनाइटेड किंगडम में इसकी स्थापना की गई, ठीक। ये चीज़ ध्यान रखेंगे, यूके में स्थापना। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, यानी कि मुख्यालय की अगर हम बात करें तो ये कहाँ पे है, तो पेरिस, पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। पेरिस कहाँ पे है, तो ये है फ्रांस में। इसको ध्यान रखेंगे, इसका हेडक्वार्टर कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। यूनेस्को है क्या, तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है, ठीक है। जो संयुक्त राष्ट्र है, यूनाइटेड नेशन है, उसकी एक विशेष ये एजेंसी है। और ये जो यूनेस्को है इसका उद्देश्य क्या है, क्यों इसको स्थापित किया गया था, इसका उद्देश्य यही था कि शिक्षा और संस्कृति के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से शांति और सुरक्षा की स्थापना की जाए, ठीक है। तो इसी के लिए जो है यूनेस्को की स्थापना की गई थी। तो ये सारी बातें ध्यान रखेंगे। इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है, पेरिस फ्रांस में हेडक्वार्टर है। स्थापना इसकी 16 नवंबर 1945 को की गई थी।
तो ये जो रिपोर्ट है वो यूनेस्को के द्वारा ही पेश की गई है कि 26 प्रतिशत आबादी के पास अभी प्रेजेंट टाइम में सुरक्षित पेयजल नहीं है। अगला है, विश्व टीबी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा बी, 24 मार्च को मनाया जाता है विश्व टीबी दिवस। दोस्तों विश्व टीबी दिवस यानी कि विश्व क्षय रोग, टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस, ये जो है प्रतिवर्ष 24 मार्च को मनाया जाता है। ये जो दिवस है वो टीबी के उन्मूलन के प्रयासों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। यानी टीबी जो है किस तरह की बीमारी है इसके बारे में लोगों को जागरूक किया जा सके और टीबी को जो है जड़ से ख़त्म किया जा सके, इसी के बारे में जो है जागरूक लोगों को किया जाए, इसके लिए इस दिवस को मनाया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ का लक्ष्य जो है वो 2030 तक टीबी को पूरी तरीके से ख़त्म करने का है। इस वर्ष के विश्व क्षय रोग दिवस यानी विश्व टीबी दिवस की थीम क्या है, तो ये थीम इसकी ध्यान रखेंगे, हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं, यानी कि yes we can end TB. ये साल 2023 की थीम रखी गई है विश्व टीबी दिवस की। विश्व क्षय रोग दिवस उन्नीस सौ बयासी से प्रतिवर्ष 24 मार्च को मनाया जाता है, यानी उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना की गई थी इस दिवस की। तो ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है विश्व टीबी दिवस कब होता है, या क्षय रोग दिवस कहा जाए या ट्यूबरक्लोसिस, तो ध्यान रखेंगे 24 मार्च को ये मनाया जाता है। दोस्तों टीबी के बारे में अगर हम बात करें तो टीबी से रिलेटेड एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जो टीबी दिवस है ये 24 मार्च को ही क्यों मनाया जाता है। तो 24 मार्च को इसलिए क्योंकि 24 मार्च को जो है जो टीबी के लिए जो उत्तरदायी एक बैक्टीरिया होता है उसकी खोज की गई थी 24 मार्च अठारह में। ठीक है, ये डेट भी ध्यान रखनी है आपको, 24 मार्च अठारह में जो है ये खोज की गई थी उस बैक्टीरिया की जिसकी वजह से टीबी होता है। और उस बैक्टीरिया का नाम क्या है, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस उस बैक्टीरिया का नाम है। यानी अगर ये पूछा जाए कि टीबी के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया कौन सा है तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये आप ध्यान रखेंगे। और कई बार इस तरह से भी पूछा जाता है कि जो टीबी है ये किस तरह की बीमारी है, यानी ये बैक्टीरिया से होती है, वायरस से होती है, तो ध्यान रखेंगे ये बैक्टीरिया से होती है। ये जो बैक्टीरिया की खोज है वो किसने की थी, तो डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने जो है इस बैक्टीरिया की खोज की थी। ये बात ध्यान रखेंगे आप, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे। अगला है, किस राज्य सरकार ने एक फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी के साथ पेयजल सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए एमओयू साइन किया है? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा डी, हिमाचल प्रदेश ने। हिमाचल प्रदेश के पांच शहरों में पेयजल और स्वच्छता सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए राज्य सरकार ने फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी एजेंसी है फ्रेंकेइस डी डेवलपमेंट AFD के साथ 817.12 करोड़ रुपए की परियोजना के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। परियोजना का उद्देश्य क्या है? तो राज्य के पाँच शहरों में बेहतर सीवरेज सुविधाओं का विकास करना, ये इसका उद्देश्य है। साथ ही मनाली, बिलासपुर, पालमपुर, नाहन और करसोग शहरों में पेयजल आपूर्ति में भी सुधार करना। तो ध्यान रखेंगे हिमाचल प्रदेश जो है इसने अभी पेयजल और स्वच्छता सेवाओं को बेहतर करने के लिए एक फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी है फ्रेंकेइस डी डेवलपमेंट, इसके साथ समझौता किया है। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के बारे में जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैप में देखेंगे कि हिमाचल प्रदेश है कहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इंडिया का मैप है उसके ऊपर लद्दाख के नीचे हिमाचल प्रदेश पड़ता है। ये जो मैं रेड बॉर्डर इसका कर रहा हूँ तो ये हिमाचल प्रदेश है। जो हिमाचल प्रदेश है ये किन किन राज्यों की सीमा को साझा करता है तो देख सकते हैं उत्तराखंड को ये टच करता है। इसके अलावा जो यूटी है लद्दाख इसको, इसके अलावा जम्मू कश्मीर को, ठीक है, और इसके अलावा नीचे की ओर आप देख सकते हैं पंजाब, तो इसको भी ये टच करता है और नीचे की ओर ये जो है हरियाणा को भी टच करता है, ठीक। तो ये सारे राज्य हैं जिनकी सीमा को साझा करता है हिमाचल प्रदेश। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? तो शिमला हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है। और अगर हम विंटर की बात करते हैं तो धर्मशाला, विंटर की कैपिटल धर्मशाला हो जाती है, वो ध्यान रखेंगे। चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है? तो सुखविंदर सिंह सुक्खू ये चीफ मिनिस्टर हैं। और गवर्नर ये हाल ही में फरवरी 2023 में अभी अपॉइंट किए गए हैं शिव प्रताप शुक्ला। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में शिव प्रताप शुक्ला को कहाँ का गवर्नर बनाया गया? तो हिमाचल प्रदेश का। और हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि देश की पहली जो स्नो मैराथन है उसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो वो हिमाचल प्रदेश में किया गया था, ठीक। अगला है, वैदिक विरासत पोर्टल को किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ए, अमित शाह ने। दोस्तों केंद्रीय गृह मंत्री हैं अमित शाह, इन्होंने नई दिल्ली में वैदिक विरासत पोर्टल का उद्घाटन किया है। पोर्टल का उद्देश्य वेदों में निहित संदेशों को संप्रेषित करना है, यानी जो वेद हैं हमारे, ठीक है, उनमें जो संदेश हैं उनको लोगों तक पहुंचाना, ये इस पोर्टल का उद्देश्य है। यह आम लोगों को वेदों के बारे में सामान्य समझ रखने में मदद करेगा, यानी जो आम लोग हैं उन्हें भी वेदों के बारे में थोड़ी जानकारी पहुंचे। केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा कि वैदिक विरासत पोर्टल पर चार वेदों की ऑडियो विजुअल रिकॉर्डिंग अपलोड की गई है। इस पोर्टल में 550 घंटे से अधिक की अवधि के साथ चारों वेदों के 18,000 से अधिक मंत्र भी होंगे। तो ध्यान रखेंगे कि कौन सा पोर्टल है वेदों से रिलेटेड, यानी कि वेदों की जानकारी के लिए कौन सा एक पोर्टल लॉन्च किया गया, तो आपको ध्यान रखना है वैदिक विरासत पोर्टल ये लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो जो आम लोग हैं उन्हें भी वेदों के बारे में आम जानकारी जो है वो पहुंचाई जा सके, ये इसका उद्देश्य है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, चार वेद कौन कौन से हैं? ऋग्वेद है, ठीक है, इसके अलावा यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। ये चार वेद हैं, तो इन्हीं के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सके, ठीक है, इसमें जो संदेश हैं वो लोगों तक पहुंचाए जा सके, ये इसका उद्देश्य है। किसने इसका उद्घाटन किया? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। अगला है, एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया? ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा, भारत। एशियाई हॉकी महासंघ ने 2023 के हॉकी वर्ल्ड कप के सफल आयोजन के लिए हॉकी इंडिया को बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया। हॉकी इंडिया ने एफआईएच हॉकी पुरुष विश्व कप 2023 का भुवनेश्वर राउरकेला में सफल आयोजन किया था। ये अवार्ड हॉकी इंडिया के महासचिव भोलानाथ सिंह ने कोरिया के मुंगयोंग में आयोजित एफआईएच कांग्रेस के दौरान प्राप्त किया था। एशियाई हॉकी महासंघ एशिया में फील्ड हॉकी के खेल के लिए एक शासी निकाय है। ये अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ से संबद्ध है और इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। किसकी? एशियाई हॉकी महासंघ की। तो ध्यान रखेंगे आप कि एशियाई हॉकी महासंघ ने अभी जो है किसे बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड से सम्मानित किया है, किस देश को? तो ध्यान रखेंगे जो इंडिया हॉकी है उसको, ठीक, हॉकी इंडिया को जो है सम्मानित किया गया है बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड 2023 के लिए। अगला है, आयकर विभाग के द्वारा करदाताओं के लिए लॉन्च किए गए मोबाइल ऐप का नाम क्या है? ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ए, ए I S. A I S एक एप्लीकेशन है, वार्षिक सूचना विवरण, इसको जो है लॉन्च किया गया है आयकर विभाग के द्वारा। दोस्तों आयकर विभाग ने करदाताओं की सुविधा के लिए एक निःशुल्क मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया। कौन सा? ए आई एस, यानी कि एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट, ये इसका फुल फॉर्म रहेगा। इस ऐप की मदद से क्या होगा, जो करदाता है वो जो है वार्षिक सूचना विवरण और इसके अलावा करदाता सूचना सार में अपना दर्ज विवरण देख सकेंगे। ठीक है, यानी जो करदाता है वो जो है अपने टैक्स से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होगी वो इसकी जानकारी इस एप्लीकेशन में देख सकेंगे। ये जो एप्लीकेशन इसके माध्यम से वो जो है स्रोत पर कर कटौती, टीडीएस, ब्याज, शेयर लेन देन, कर भुगतान, आयकर रिफंड और जीएसटी से संबंधित जानकारी देख सकते हैं। यानी जो एआईएस एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है आयकर विभाग के द्वारा, तो इसमें जो करदाता है उनके बारे में जो है काफ़ी उन्हें जो है सहूलियत होगी, यानी वो अपने टैक्स से रिलेटेड जो भी जानकारी होगी वो इस एप्लीकेशन से ले सकते हैं। यानी कि उनका जो टैक्स है वो टीडीएस, ब्याज, शेयर लेन देन, कर भुगतान, आयकर रिफंड और जीएसटी, कहाँ पे कितना टैक्स उनका हो रहा है, ये सारी जानकारी जो है वो इस एप्लीकेशन के माध्यम से ले सकेंगे। तो यहाँ से आपको यही ध्यान रखना है कि ए आई एस जो एप्लीकेशन है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो आयकर विभाग के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। अगला है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास कोंकण 2023 आयोजित किया गया? ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट होगा, यूके। तो कोंकण जो कोंकण तट है अरब सागर में 20 से 22 मार्च 2023 तक भारतीय नौसेना और रॉयल नेवी के बीच कोंकण 2023 नामक वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया। ठीक, कोंकण 2023 नाम का एक वार्षिक द्विपक्षीय अभ्यास है जो कि भारतीय नौसेना और रॉयल नेवी के बीच आयोजित किया गया, ठीक, कोंकण तट के अरब सागर में। दोस्तों रॉयल नेवी ये किस देश की नौसेना है? तो जो रॉयल नेवी है ये यूनाइटेड किंगडम की नौसेना युद्ध शक्ति है। यह अभ्यास guided missile frigate I N S Trishul और type 23 guided missile frigate H M S Lancaster इसमें शामिल हुए थे। यानी ये जो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारी मिसाइल्स जो है ये यहाँ पे इसमें शामिल हुई थी, जो विभिन्न समुद्री अभ्यासों के माध्यम से सहयोग को सुधारने और सर्वोत्तम अभ्यास सीखने का उद्देश्य रखते हैं। तो ध्यान रखेंगे कोंकण 2023 जो द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है ये किन दो देशों के बीच आयोजित किया गया, तो भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच ये आयोजित किया जाता है। अगला है, नासा और इसरो ने संयुक्त रूप से कौन सा एक पृथ्वी विज्ञान उपग्रह का निर्माण किया है? ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, NISAR, N I S A R. दोस्तों विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह। इन्होंने राज्यसभा में एल और एस बैंड के dual frequency radar imaging satellite निर्माण, विकास और लॉन्च करने के लिए एक साथ काम करने के लिए नासा और इसरो द्वारा एक सैटेलाइट बनाया है। ठीक है, कौन सा सैटेलाइट है? तो इसका नाम रखा गया है N I S A R, N I S A R यानी कि निसार। ठीक है, ये जो है एक सैटेलाइट है जो कि बनाया गया है नासा और इसरो के द्वारा। तो ये जो निसार सैटेलाइट है इसका काम क्या होगा, क्या उद्देश्य है, क्यों इसको बनाया गया है? तो ये जो निसार सैटेलाइट है ये कृषि मानचित्रण और भूस्खलन प्रभावित क्षेत्रों सहित विभिन्न क्षेत्र हैं, इसके बारे में इसका उपयोग किया जाएगा। और 2024 में इसको जो है लॉन्च किया जा सकता है, ऐसा इसमें लक्ष्य रखा गया है कि 2024 तक इसको लॉन्च किया जाएगा। और इसका काम क्या होगा, तो जो आपको बताया कि कृषि मानचित्रण हो गई, इसके अलावा जो ग्लेशियर हो गए, वन हो गए, ठीक है, इस इनके बारे में जो है इनकी गतिविधियों पर नज़र रखना, यही इसका काम होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि जो निसार एक सैटेलाइट है, इसका जो निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया है, तो इसरो और नासा के सहयोग से इस पृथ्वी विज्ञान सैटेलाइट को बनाया गया। ठीक है, यही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे इसरो और नासा के द्वारा। अगला है, हाल ही में किस देश के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने सौर मंडल के बाहर एक विशाल लाल ग्रह की खोज की है? तो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा डी। ठीक है, अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, उसने एक जेम्स वेब टेलीस्कोप है, स्पेस टेलीस्कोप है, इसने जो है सौरमंडल के बाहर एक विशाल लाल ग्रह की खोज की है। उस ग्रह की इमेज यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो एक नया ग्रह खोजा गया है। तो दोस्तों नासा के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने एक और असामान्य खोज की है और सौरमंडल के बाहर एक विशाल लाल ग्रह को देखा है। ठीक है, अध्ययन द एस्ट्रोफिजिकल जर्नल लेटर्स में प्रकाशित हुआ। ग्रह को केवल 150 मिलियन वर्ष पुराना, यानी कि इसको युवा ग्रह माना गया और इसी वजह से आकाश अशांत दिखाई दिया। इससे इसने पानी, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में भी खोज की है। तो ध्यान रखेंगे, तो यहाँ से बात की जो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है ये किस देश का है, अमेरिका का है। नासा जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसके द्वारा इसको बनाया गया। तो जो नासा का स्पेस ये टेलीस्कोप है जेम्स वेब, इसने जो है अभी सौर मंडल के बाहर एक नए ग्रह की खोज की है, यानी उस ग्रह को देखा गया है इसमें। ठीक है, एक लाल ग्रह है जिसकी इमेज यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस ग्रह को जो है इसके द्वारा देखा गया है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा। अगला है, हाल ही में किस देश ने एशियाई खो खो चैंपियनशिप के पुरुष और महिला दोनों टीमों के खिताब जीते हैं? तो ये जीते हैं भारत ने। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों भारतीय पुरुष और महिला टीमों ने 23 मार्च 2023 को असम के तामुलपुर में आयोजित एशियाई खो खो चैंपियनशिप खिताब जीतने के लिए नेपाल को हराया। असम विधानसभा के अध्यक्ष विश्वजीत दैमारी और मंत्री यूजी ब्रह्मा ने पुरस्कार वितरित किए हैं। ठीक है, ये जो चैंपियनशिप थी इसमें भाग लेने वाले देश कौन-कौन से थे? तो Bangladesh, Bhutan, Indonesia, Iran, Malaysia, Nepal, Singapore, दक्षिण कोरिया, श्रीलंका और मेजबान भारत, ये देश इसमें शामिल थे। और भारत ने जो है पुरुष और महिला दोनों टीमों का जो खिताब है वो जीता है और किसको हराया है? तो नेपाल को हराया है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे इस बात को। और ये जो खो खो चैंपियनशिप थी, एशियाई खो खो चैंपियनशिप, ये कहाँ पे आयोजित की गई, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो असम में ये आयोजित की गई थी, इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों ये थे 25 मार्च से संबंधित करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि कॉर्पोरेट जांच और जोखिम परामर्श कंसल्टिंग फर्म क्रोल की एक रिपोर्ट के अनुसार किसे भारत का सबसे मूल्यवान व्यक्ति बताया गया। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट था रणवीर सिंह और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे रोज़ कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। ये है आज का question. Hurun global rich list 2023 के अनुसार दुनिया के शीर्ष 10 अरबपतियों की सूची में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? यहाँ पे जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और सभी लोग कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन का आंसर करें। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.